So hey guys, welcome back, स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नई वीडियो में।
तो पोकेमॉन वर्ल्ड में काफ़ी सारे rare Pokemon है एंड ज़्यादातर rare Pokemon स्ट्रॉन्ग होते हैं, बट ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर एक rare Pokemon स्ट्रॉन्ग ही हो। एंड आज का हमारा टॉपिक यही होने वाला है, यानी कि आज हम बात करेंगे टॉप 10 ऐसे रेयर पोकेमॉन्स के बारे में जो कि बहुत ज़्यादा वीक हैं और इतने रेयर होने के बाद भी आपको उनको नहीं पकड़ना चाहिए। तो हाँ, वीडियो बहुत ज़्यादा यूनिक होने वाली है, वीडियो को लाइक कर देना एंड हाँ, चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को इनेबल कर देना। तो अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं, let's get started. तो स्टार्ट करते हैं नंबर 10 के साथ। नंबर 10 लव डिस्क। तो लव डिस्क एक प्योर वाटर टाइप पोकेमॉन है जेन 3 या फिर होइन से, और इसके बेस स्टैट बहुत ही ज़्यादा कम होते हैं जो कि टोटल मिला के 330 होते हैं। और अगर आपको नहीं पता तो ये पोकेमॉन 4th number पे आता है वीकेस्ट फुली इवॉल्व पोकेमॉन के लिस्ट में। और वाटर टाइप तो पोकेमॉन वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा कॉमन टाइप है, तो डेफिनेटली यार आपको जेन 3 में इससे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पोकेमॉन मिल जाएंगे वाटर टाइप में। पर यार इसके बावजूद भी लव डिस्क पोकेमॉन बहुत ज़्यादा रेयर होती है, क्योंकि जेन 3 के गेम्स में यानी कि पोकेमॉन रूबी एंड सफायर में ये सिर्फ और सिर्फ आपको दो ही जगह मिल सकती है। सबसे पहले तो ये आपको रूट 128 पे देखने को मिल जाएगा एंड सेकेंडली आप इसको एवर ग्रैंडे सिटी में पकड़ सकते हो। और इसके अलावा पोकेमॉन रूबी एंड सफायर में आप इस पोकेमॉन को कहीं पे भी फाइंड नहीं कर सकते, और उसके बाद भी ये दोनों लोकेशन एंड गेम में आती है, यानी कि जब गेम खत्म होने वाला होता है तब आती है, और उस वक्त तो आपके पास इससे भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग पोकेमॉन होंगे। तो है लव डिस्क rare Pokemon तो है, बट ये बहुत ज्यादा वीक है, जिस वजह से कोई भी इसको कैच नहीं करता या फिर अपने टीम में यूज नहीं करता। और नंबर 9 डेलीबर्ड। तो डेलीबर्ड एक आइस और फ्लाइंग टाइप का पोकेमॉन है जेन 2 या फिर जोटो रीजन से। इसकी टाइपिंग तो काफी अच्छी है, बट ये पोकेमॉन भी लव डिस्क के साथ टाई करता है पोकेमॉन वर्ल्ड का 4th weakest Pokemon होने के लिए फुली इवॉल्व फॉर्म में, क्योंकि इसके और लव डिस्क के स्टैट बिल्कुल सेम है जो कि 330 है। तो ये पोकेमॉन यार बिल्कुल यूजलेस है, बट इसके बाद भी ये बहुत ज्यादा रेयर है, क्योंकि पोकेमॉन सिल्वर और क्रिस्टल में अगर आपको ये पोकेमॉन चाहिए तो ये आपको सिर्फ और सिर्फ आइस पाथ पे मिलेगा, और वहां पे इसका इंकाउंटर रेट 20% होता है, मतलब कि ज्यादा आपको मुश्किल नहीं आएगी इसको ऑब्टेन करने के लिए। पर अगर आपको ये पोकेमॉन उस स्पेसिफिक जगह पे मिल भी जाता है तो भी इसका कैच रेट सिर्फ और सिर्फ 11.9% है, जो कि ड्रैगनाइट का भी कैच रेट है। और इवन ड्रैगनाइट का फर्स्ट है यानी कि ड्रैटिनी और डेलीबर्ड के बेस स्टैट भी ऑलमोस्ट सेम है। और इवन यार ये पोकेमॉन पोकेमॉन गोल्ड में सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीके से आ सकता है एंड वो है ट्रेडिंग के थ्रू। तो डेफिनेटली यार इतने रेयर होने के बाद भी इतने यूजलेस पोकेमॉन को कोई भी अपने पोकेमॉन टीम में यूज नहीं करेगा। नंबर 8 क्विलफिश। तो क्विलफिश एक वाटर और पॉइजन टाइप का पोकेमॉन है जेन 2 या फिर जोटो रीजन से, और इस पोकेमॉन के बेस स्टैट 430 होते हैं जो कि डिसेंट से होते हैं। इवन ये बेस स्टैट इस पूरे लिस्ट के one of the highest base stat है।
बट फिर भी ये पोकेमोन इस लिस्ट में इसलिए है क्योंकि यार ये आपको सिर्फ और सिर्फ इलाइट फोर को हराने के बाद मिलेगा, क्योंकि यार आप लोग इस पोकेमोन को रूट 12, रूट 13 और रूट 32 में पकड़ सकते हो, जहाँ पर रूट 12 और रूट 13 कैंटो में आते हैं और रूट 32 भले ही जोटो में आता है, बट इसको पकड़ने के लिए आपको वहाँ पे भी सुपर रॉड की जरूरत होती है। और अगेन ये रॉड आपको जोटो में नहीं बल्कि कैंटो में ही मिलेगा। तो हाँ, अब आप इस पोकेमोन को इलाइट फोर के बाद ही पकड़ सकते हो। बट यार उस टाइम आपके पास इससे भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग पोकेमोन अवेलेबल होंगे, तो डेफिनेटली यार इसको कोई भी नहीं पकड़ने वाला। इवन यार जोटो में एक और पोकेमोन है एग्जैक्ट सेम टाइपिंग के साथ जो कि है टेंटाक्रूल। इसकी टाइपिंग भी वाटर और पॉइजन टाइप है और ये क्विल फिश से कहीं ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और काफी आसानी से मिल भी जाता है। नंबर 7 डंसपास। डंसपास एक और जोटो रीजन का पोकेमोन है जो कि प्योर नॉर्मल टाइप है और ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि डंसपास कितना ज़्यादा वीक पोकेमोन है। हाँ, इसको अगर कोई एवोल्यूशन मिलता तो ये और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो सकता था। और वैसे तो इतने वीक पोकेमोन काफ़ी इजीली ऑब्टेनेबल होते हैं, बट डंसपास को पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा रेयर बनाया गया है। पोकेमोन सिल्वर, गोल्ड और क्रिस्टल में सिर्फ और सिर्फ एक ही जगह पे मिलता है एंड वो जगह है डार्क केव। और क्या आपको पता है यहाँ पे भी इसका इंकाउंटर रेट सिर्फ और सिर्फ 1% है और इसी वजह से यार ये पोकेमोन जोटो रीजन का one of the rarest Pokemon बन जाता है। बट ज्यादातर इसको कोई भी फाइंड या फिर पकड़ने की कोशिश नहीं करता है क्योंकि ये काफी वीक पोकेमोन है। तो गाइस आगे बढ़ने से पहले एक पोके क्विज, तो किसी भी एक डार्क टाइप जिम लीडर का नाम बताओ। नंबर 6 वॉबाफेट। अब वॉबाफेट को हम लोग सिर्फ और सिर्फ पोकेमोन एनिमे की वजह से जानते हैं एंड आपको पता भी होगा कि इसका रोल क्या है। हाँ, ये सिर्फ और सिर्फ सामने वाले अटैक को काउंटर करते रहता है, जो कि भले ही एनिमे के अंदर थोड़ा स्ट्रॉन्ग लगे बट गेम्स के अंदर ये टोटली यूजलेस है। और इसके बाद भी ये Pokemon Pokemon gold and silver में वहीं पे मिलता है जहाँ पे डंसपार्स मिलता है और वहाँ पे भी इसके मिलने के चांसेस सिर्फ और सिर्फ 15% होते हैं। और इवन यार आप लोग पोकेमोन क्रिस्टल में इसको सिर्फ और सिर्फ डार्क केव में नाइट के टाइम पे पकड़ सकते हो, यानी कि डे के टाइम पे नहीं पकड़ सकते। तो हाँ यार, ये पोकेमोन जितना रेयर होता है उतना यूजलेस भी होता है। नंबर 5 मिस्ड्रीवियस। अब मिस्ड्रीवियस एक लौती घोस्ट टाइप पोकेमोन थी जेन 2 या फिर जोटो रीजन की और इस पोकेमोन के बेस स्टैट भी काफी डिसेंट से थे एंड अगर आप इसको शुरुआत में यूज करते हो तो ये काफी यूजफुल पोकेमोन है। बट यार ये लिस्ट में इसलिए क्योंकि इसको अर्ली गेम में यानी कि शुरुआत में पकड़ना इम्पॉसिबल है, क्योंकि जनरेशन 2 के गेम्स के अंदर आप इसको माउंट सिल्वर में पकड़ सकते हो एंड इस लोकेशन पे आप तभी पहुंच सकते हो जब आपके पास 16 बैजेस हो। हाँ, जोटो और कैंटो दोनों के मिला के 16 बैजेस हो और इसके ऊपर से भी ये सिर्फ और सिर्फ नाइट में यानी कि रात को अवेलेबल होती है, आप इसको दिन में नहीं पकड़ सकते। और उस टाइम इसका एवोल्यूशन यानी कि मिस्ड्रीवियस भी नहीं आया था, तो ये बिल्कुल यूजलेस पोकेमोन थी एंड गेम के लिए, क्योंकि हमेशा की तरह उस टाइम आपके पास इससे कहीं ज्यादा अच्छे पोकेमोन अवेलेबल होते हैं और इसीलिए यार इस पोकेमोन को कोई भी नहीं पकड़ता। और नंबर 4 मर्क्रो। अब मर्क्रो एक और ऐसा पोकेमोन है जो कि जोटो रीजन से बिलोंग करता है एंड ये एक डार्क एंड फ्लाइंग टाइप का पोकेमोन है। इसके बेस स्टैट 405 होते हैं बट इसका केस इवन यार मिस्ट्रीवस से भी ज्यादा वर्स्ट है। अब इस पोकेमोन को जेन 4 में एक एवोल्यूशन मिला था जो कि था हॉन्चक्रो, बट ये जेन 2 में अवेलेबल नहीं है, यानी कि जोटो में ये सिर्फ और सिर्फ एक ही स्टेज का फुल इवॉल्व पोकेमोन है और इस पोकेमोन को और ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं बनाया जा सकता। और जोटो रीजन के अंदर ये सिर्फ और सिर्फ तीन ही जगह पे अवेलेबल होता है एंड वो जगह होती है रूट 7, 16 और 18।
और
और वहाँ पे भी इसका इंकाउंटर रेट कम होता है, बट इसका वर्स्ट पार्ट ये है कि ये तीनों रूट कैंटो में आते हैं, ना कि जोटो में आते हैं। तो इसीलिए यार इस रूट पे आप तभी असेस पाओगे जब आप चैंपियन बन जाओगे। और सीधी सी बात है भाई, चैंपियन बनने के बाद कौन इतने वीक पोकेमॉन को पकड़ेगा जब उसके पास इतने ज्यादा स्ट्रॉन्ग पोकेमॉन हो गए जिसने चैंपियन को भी डिफीट किया है। नंबर 3 यानमा। तो यानमा दोबारा से एक जोटो का पोकेमॉन है जिसकी टाइपिंग है बग एंड फ्लाइंग टाइप। अब आप में से काफी कम ही ऐसे लोग होंगे जिन्होंने Pokemon gold, silver and crystal में इसको पकड़ा होगा, क्योंकि यार ये पोकेमॉन सिर्फ और सिर्फ एक ही रूट में मिलता है एंड वो रूट है रूट 35। और रूट 35 पे भी एक स्पेसिफिक ग्रास में मिलेगा एंड वहां पे भी इसका इंकाउंटर रेट सिर्फ और सिर्फ 1% होता है, जो कि एक्सट्रीमली लो है एंड इसको फाइंड करना बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। और बाय चांस आप लोग इसको लकीली फाइंड भी कर लेते हो तो भी ये बिल्कुल यूजलेस पोकेमॉन है, क्योंकि इसके बेस स्टैट सिर्फ और सिर्फ 390 होते हैं एंड इससे कहीं ज्यादा अच्छे बग टाइप पोकेमॉन जेन 2 में थे, जैसे कि हेराक्रॉस या फिर पिंसर। और हाँ, इसके पास एक एवोल्यूशन तो है जो कि है यान मेगा, बट स्टिल यार इसको हम जेन 2 के गेम्स में यान मेगा में इवॉल्व नहीं कर सकते, क्योंकि यान मेगा का इंट्रोडक्शन होता है जनरेशन 4 में, यानी कि पोकेमॉन डायमंड एंड पर्ल में। और उस गेम से पहले आप लोग इसको यान मेगा में इवॉल्व नहीं कर सकते, मतलब कि एक ही स्टेज का पोकेमॉन रहता है जेन 2 में। और नंबर 2 सनकर्ण। तो ये जोटो रीजन का यानी कि जनरेशन 2 का लास्ट पोकेमॉन होने वाला है। अब सनकर्ण की बेस स्टैट इस पूरे लिस्ट में सबसे कम है जो कि 180 है और ऑलमोस्ट यार ये 6 रीजन के लिए सबसे कम बेस स्टैट रखने वाला पोकेमॉन था। तो हाँ, ये एक्सट्रीमली वीक है, बट उसके ऊपर से भी ये सुपर रेयर पोकेमॉन है, क्योंकि जनरेशन 2 के गेम्स के अंदर ये आपको सिर्फ और सिर्फ नेशनल पार्क में देखने को मिलेगा। तो हाँ, अगर ये पोकेमॉन फर्स्ट या फिर सेकंड रूट में ही मिल जाए तो भी काफी कम ही लोग इसको पकड़ेंगे, बट फिर भी इस पोकेमॉन को इतना रेयर बनाया गया है कि ऑलमोस्ट यार कोई भी इसको नहीं पकड़ना चाहेगा। और हाँ, ये जेन 2 में इवॉल्व हो सकता है सनफ्लोरा में, बट सनफ्लोरा भी उतना पावरफुल नहीं है, उससे अच्छे भी पोकेमॉन अवेलेबल है वहाँ पे ग्रास टाइप में। और फाइनली नंबर 1 फारफेच। तो फारफेच फाइनली एक जेन 1 या फिर कैंटो रीजन का पोकेमॉन है एंड इसकी टाइपिंग है नॉर्मल और फ्लाइंग टाइप। और पूरे गेम के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही फारफेच अवेलेबल होता है जो कि आपको वर्मिलियन सिटी में मिलेगा ट्रेड करके। और इवन यार आपको फारफेच की तरह सेम टाइपिंग रखने वाला पोकेमॉन रूट 1 में मिल जाएगा जो कि है पिजी। इसकी टाइपिंग नॉर्मल और फ्लाइंग टाइप है और ये इवॉल्व होकर पिजियोट बनता है एंड इसको ऑलमोस्ट यार हर कोई अपने टीम में रखता है। और इसीलिए यार फारफेच को अपने टीम में रखने का कोई पॉइंट ही नहीं है, क्योंकि उससे ज्यादा अच्छा ऑप्शन अवेलेबल है, वो भी इतना इजीली मिल जाता है। क्योंकि यार फारफेच के बेस स्टैट 377 होते हैं एंड इससे ऑलमोस्ट 100 पॉइंट ज्यादा पिजियोट के बेस स्टैट होते हैं। तो गाइस ये था आज के इस वीडियो के अंदर। अगर आपको वीडियो पसंद आई या फिर यूनिक लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को Subscribe करके बेल नोटिफिकेशन को इनेबल कर देना। तो दोबारा मिलेंगे ऐसे ऑसम कंटेंट के साथ। Until then peace out.